हाय गाइस, तो बात करेंगे कुछ स्विंग सेटअप्स की जो कि आफ्टर अ डिसेंट करेक्शन वो बन रहा है। बट उससे पहले एज ऑलवेज मैं बोलता हूँ टेलीग्राम पे आ जाओ, अपडेट पहले वहीं पर आएगी, सेटअप्स हो कुछ भी हो, ठीक है। तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लो। अब आज के जो सेटअप्स होंगे ना, वो ऐसा नहीं है कि खुलते ही हमें एंटर करने। मैं ऑब्वियसली पहले एक या दो मैक्सिमम एंटर करूंगा और टेस्ट करूंगा वो कैसी जाती है पोजीशन। वो पोजीशन अगर सही जाएंगी तो मैं धीरे धीरे ऐड ऑन करना शुरू करूंगा। अगर हम निफ्टी को देखें तो निफ्टी ने साढ़े तीन परसेंट की करेक्शन दे दी है, ठीक है, which is three point seven दिखा रहा है, ये फ्यूचर है, ठीक है। तो ये एक डिसेंट करेक्शन है। यहाँ से एक छोटी सी मिनी रैली हो सकता है नेक्स्ट हाई के लिए या फिर हाईज के आसपास जाने तक की। तो उस रैली में जो हम स्विंग पकड़ेंगे उसको अगर मैं जाके देखूं तो मेरी लिस्ट में क्या-क्या stocks हैं, ठीक है। और आपने अगर पिछली वीडियो नहीं देखी जो कि ये वाली होगी इसको इसके ऊपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, मैं रेकमेंड करूंगा आप जाके देख लो मेरे चैनल पे, राइट। आ जाते हैं ज़रा सेटअप्स के ऊपर। तो सबसे पहला, सबसे प्यारा, सबसे फेवरेट सेटअप जो होगा मेरा, वो मेरा पॉलिसी बाजार का सेटअप है, जो कि मैं I think मैं एंटर करूंगा अगर ये अच्छी ओपनिंग हर चीज़ अच्छी करता तो। सबसे फेवरेट नंबर वन सेटअप मेरा यही है, ठीक है। तो पॉलिसी बाजार क्यों है फेवरेट सेटअप वो उस वीडियो में है, बाकी हम इसमें डिस्कस करेंगे। बट ये वाला सेटअप की जो एक्सप्लेनेशन है वो इस वीडियो में, क्योंकि उस वीडियो मैंने बहुत ही अच्छे से, बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल से एक्सप्लेन कर रखा है। सेकंड सेटअप जो है वो है मैनकाइंड फार्मा। अब मैनकाइंड फार्मा में सिर्फ एक चीज मिसिंग है, वो है बाइंग पे वॉल्यूम। बट हो सकता है वो इसके पॉप के बाद शुरू हुआ नहीं, बट अगर आप देखोगे यहाँ से यहाँ तक तो एक काफी साइडवेज टू अपवर्ड मूवमेंट में चल रहा है ना, कोई क्लियर अपवर्ड ट्रेंड लाइन नहीं देखने को मिल रही, कुछ भी क्लियर नहीं है। लेकिन जो मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ कि अगर हम इस बेस को पॉप करते हैं, ठीक है, ये एक अच्छा एक पूरा बॉक्स बना हुआ है, अगर हम इस बॉक्स को पॉप करते हैं तो हमारे को एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। मैं आइडियली प्रेफर करूंगा यहाँ पे एक दो टाइट दिन और मिल जाए तो बढ़िया हो जाएगा, बट ठीक है, एनीवेज हम टेन ट्वेंटी फिफ्टी के ऊपर है तो वो भी एक पॉजिटिव साइन है। फार्मा सेक्टर ओवरऑल मैं देख के आया हूँ, चलो मैं दिखाई देता हूँ आपको, हम क्यों इतनी डिस्कशन करें बिना देखे। फार्मा ये वाला है, फार्मा सेक्टर हेल्दी लग रहा है, फिफ्टी का रीटेस्ट लेके पूरी स्ट्रेंथ के साथ रिटर्न मारता हुआ, तो इसीलिए ये स्टॉक भी मेरी लिस्ट में ज़रूर है, ठीक है। आप चलते हैं थर्ड स्टॉक पे जो कि है डीकैल। अब डीकैल ऐसा है कि जो मैं ये नहीं कहूँगा कि ये पूरी तरह मेरी लिस्ट में मेरा फेवरेट है, बट हाँ ये भी वॉच लिस्ट के अंदर है, इसमें भी एंट्री एक टेस्ट के लिए डल सकती है। बट एज ऑलवेज मेरी पहली जो प्रेफरेंस है वो मैं आपको बता चुका हूँ, पहली प्रेफरेंस वही की वही रहेगी। अब डिपेंड करता है ओपनिंग पे कौन सा स्टॉक कैसे मूव करता है, क्या ओपन होता है, क्या प्राइस एक्शन होता है, तब की तब हम उसको डिसाइड कर पाएंगे। बट फिलहाल के लिए तो ये मेरा प्लान है।
ठीक है, डी कैल भी। अब देखो 50 तोड़ा था लेकिन अगले ही दिन रिटर्न मार दिया और उसके बाद से टाइट डेज देखने को मिल रहे हैं। वॉल्यूम पॉप किसी में नहीं है, ना सेलिंग में ना बाइंग में। तो हो सकता है जो नेक्स्ट बाइंग की रैली आए उसमें एक अच्छी वॉल्यूम पॉप देखने को मिल सकती है। सबसे क्रूशियल पार्ट यही होता है, जब 10% की ड्रॉप आ रही है अगले ही दिन उससे 10% की रिकवरी का मतलब मामला सेफ है, ठीक है, क्योंकि सेलर्स आए लेकिन अगले दिन बायर्स ने वापस छीन लिया कि भाई हम इसके राजा हैं, हमें इसको कंट्रोल करने दो, ठीक है। इसके बाद जो हम आते हैं वो आते हैं आई सी I L पे, और ये स्टॉक भी मेरे एक, आ, लिस्ट में है। अब देखो बाइंग की तरफ बहुत ही अच्छी वॉल्यूम्स है, सेलिंग की तरफ बहुत ही कम वॉल्यूम्स है। इसके अंदर एंट्री थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है, बट, uh, वील सी एंटर कैसे करेंगे वो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा जब I will enter. आप देखो तो एक अच्छी रैली के बाद ये एक अच्छा कूल ऑफ है, ठीक है। ये रैली एक हेल्दी रैली थी, मेरे हिसाब से 30% कुछ की होगी, हाँ एग्जैक्टली 32 पॉइंट कुछ की है, ठीक है। तो 32 पॉइंट के बाद ये शेकआउट आना एक वीक मार्केट में काफ़ी नॉर्मल है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बट अब क्रूशियल पार्ट यहाँ से है कि यहाँ से रैली कैसे बनती है। तो ये भी एक अच्छा सेटअप है और ये भी मेरी वॉच लिस्ट में रहेगा ही रहेगा, ठीक है। हम अगर लगाना है तो इसके ऊपर लगा लेते हैं क्योंकि यहाँ से सेलिंग आई थी, तो जहाँ से सेलिंग आई है अगर वो एरिया क्लियर हो जाएगा ना तो मामला साफ है। ये पुरानी है, इनको डिलीट कर दो, ठीक है। तो मेरी वॉच लिस्ट में 4 ही स्टॉक है। आपको पता है मैं वही स्टॉक आपको दिखाता हूँ जिसमें मैं अपना पैसा लगाने में दम रखता हूँ। अगर मैं अपना पैसा नहीं लगा सकता तो मैं वो स्टॉक नहीं दिखा सकता। दिखाने को मैं आपको 400 के 400 दिखा दूँ, 500 दिखा दूँ जो मैंने अभी बैठ के स्कैन किया, ठीक है। But, uh, thank you for watching. बाकी इनकी अपडेट्स वगैरह everything on the Telegram. Thank you.